Hello guys, welcome to the LES. और नई वीडियो आ गई है तो CUET से रिलेटेड आपकी वीडियोस चल रही है। CUET वाले सेक्शन में जाके प्लेलिस्ट में देख लेना। उसके रीजनिंग के मैं क्वेश्चंस डाल रहा हूँ, शॉर्ट्स डाल रहा हूँ, और मैथ्स में ये जो मैथ्स है जिसको न्यूमेरिकल एबिलिटी बोलते हैं CUET के एग्जाम में, उसके भी आपको वीडियोस आ रही है प्रॉपर। ये बहुत हेल्पफुल होने वाली है जो भी अच्छे CUET का एग्जाम देंगे, जनरल सेक्शन की प्रिपरेशन हो रही है तो रेगुलर वीडियोस देखते रहना प्लेलिस्ट में जाके, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, क्या करेंगे हम ये करेंगे PROFIT AND LOSS। तो आज जो ये वीडियो बनेगी <clears throat> एक्सक्यूज मी, तो वो बनेगी PROFIT AND LOSS पे। तो PROFIT AND LOSS के मैंने कुछ क्वेश्चंस, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस इकट्ठे किए हैं, एक्यूमुलेट किए हैं, और उस पर हम सॉल्व करेंगे। और थ्रू आउट द सॉल्विंग आप कोशिश करो अप्रोच देखने की मेरी कि मैं कैसे आंसर को अप्रोच, क्वेश्चंस को अप्रोच करता हूँ और आंसर निकालता हूँ, ठीक है। चलो हो गई बातें, अब आते हैं। तो बातें बातें हो गई है, अब सीधे हम चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चन से प्रैक्टिस करेंगे और घबराना मत, अगर कोई क्वेश्चन आपको समझ ना आए कमेंट सेक्शन में आराम से पूछो। और अभी और बहुत वीडियोस बनेगी, और कुछ भी अगर कॉन्सेप्ट पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लिया करो, डरा मत करो। जरूरी तो है ना कि एक वीडियो देखोगे और सारे कॉन्सेप्ट समझ आ जाएंगे, ऐसे नहीं होता ना। कई बार एक ही वीडियो को दो या तीन बार भी देखनी पड़ती है, ऐसी ही होती है पढ़ाई तो नहीं। चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें मेरा, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको बेसिक चीज़ें पता है कि कॉस्ट प्राइस क्या होता है, सेलिंग प्राइस क्या होता है, मार्क्ड प्राइस क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है, लॉस क्या होता है, ये सब पता है ना आपको। नहीं पता तो देख लो। कॉस्ट प्राइस वही होती है कि जिस दाम पे मान लो दुकानदार खरीदता है। सेलिंग प्राइस मतलब जिस दाम पे वो बेचता है। मार्क्ड अप प्राइस मतलब ये होता है कि वो जिस दाम पे खरीदता है ना, कई बार उससे बढ़ा के एक प्राइस रख देता है, उसको बोल देते हैं मार्कअप प्राइस। मान लो फॉर एग्जांपल मार्क प्राइस मैं समझा देता हूँ, शायद इसमें कंफ्यूजन हो। जैसे मान लो किसी दुकानदार ने सौ रुपये की कोई चीज़ खरीदी, पर उसका प्राइस एमआरपी जिसको हम बोलते हैं उसने एक सौ पचास रुपये रख दी, तो ये हो गया मार्क्ड प्राइस, ये हो गया कॉस्ट प्राइस। इतने में उसने खरीदी, लेकिन बेचने के लिए ये प्राइस उसने रख दिया, ठीक है। और अगर डिस्काउंट देगा तो डिस्काउंट क्या होता है, डिस्काउंट हमेशा मार्क प्राइस पे देता है। और अगर दस परसेंट डिस्काउंट दे दे तो यानी एक सौ पचास पे दस परसेंट डिस्काउंट देगा, यानी कि पंद्रह पंद्रह रुपए का डिस्काउंट देगा, तो यानी सेल सेलिंग प्राइस का कितना हो जाएगा, वन थर्टी फाइव रुपीज। क्यों? क्योंकि दस परसेंट डिस्काउंट दिया इसलिए पंद्रह रुपए कट गए। तो cost price, mark price, discount और सेलिंग प्राइस एक ही लाइन में ही समझने की कोशिश करो। तो ये थोड़ा सा मैंने पहले आपको प्रीव्यू देने की कोशिश की है। और PROFIT AND LOSS तो आपको पता ही है क्या होता है। प्रॉफिट मतलब जितने में खरीदी उससे ज़्यादा में बेचे, लॉस मतलब जितने में खरीदी अगर उससे कम में बेचेगा तो लॉस होगा। तो मतलब रटो मत, जनरलाइज करो चीज़ों को यार। रोज़मर्रा हम दुकान में जाते हैं वही सारी चीज़ें हैं सब, ठीक है। तो ये थोड़ा सा क्विक आपको बोल सकते हैं इंट्रोडक्शन। आप सीधे क्वेश्चंस पे चलते हैं और देखते हैं किस किस टाइप के क्वेश्चंस आपके आएंगे CUET में। चलो ये पहला क्वेश्चन पढ़ो।
तो गाइस पहला क्वेश्चन देखते हैं। If the loss on an article is five percent and its cost price is rupees ninety, find the selling price. तो आर्टिकल मतलब कोई भी सामान को हम आर्टिकल बोलते हैं। तो कह रहा है, क्वेश्चन समझ आ गया कि किसी आर्टिकल पे पाँच परसेंट का लॉस हुआ और उसकी कॉस्ट प्राइस बता रखी है नाइन्टी। तो देखो ऐसे चलता है, पहले कॉस्ट प्राइस लिखोगे नाइन्टी, है ना, और सेलिंग प्राइस मतलब पाँच परसेंट का लॉस हुआ यानी कि नब्बे से कम में बिका होगा। भाई लॉस तभी होता है, लॉस कब होता है? लॉस तब होता है जब जितने में खरीदा उससे कम में बेचे, यानी नाइन्टी से कम में बेचेगा। तो ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही गलत गलत हो गए। भाई लॉस की बात हो रही है तो यानी नाइन्टी से कम में ही बेचा होगा, तो ये तो नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव है तो ज़्यादा है तो प्रॉफिट दिखा रहा है, तो लॉस, दो ऑप्शन ऐसे करेक्ट हो गए, तो इन दोनों में से आंसर हो सकता है। तो ये कह रहा है कितने का लॉस है, पाँच परसेंट का लॉस है, यानी नब्बे का पाँच परसेंट निकाल लो बस आप सीधे। तो नब्बे का पाँच परसेंट कैसे निकालोगे, फाइव अपॉन हंड्रेड, सॉल्व कर लो इसको, कितना हो गया नाइन फाइव फोर्टी फाइव और नीचे टेन है तो फोर पॉइंट फाइव, तो फोर पॉइंट फाइव रुपये कम में बेच दिया उसने। तो नाइन्टी में से फोर पॉइंट फाइव रुपये माइनस करोगे तो आंसर क्या आएगा आपका, ये वाला आएगा एटी फाइव पॉइंट फाइव जीरो। ठीक है, तो कहने को ये PROFIT AND LOSS के क्वेश्चन चल रहे हैं, पर आप इसको कॉमन सेंस से भी कर सकते हो। और देख लो इस ऑप्शन पे भी नजर रखते रहा करो, जब भी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर हो तो ऑप्शन पे नजर रखो। देख लो ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही गलत हो गए, तो इन दोनों में से ही था। तो जैसे ही पॉइंट फाइव देखा, कैलकुलेट भी करने की जरूरत नहीं, पॉइंट फाइव है डेसिमल में है तो बी होगा आंसर, क्योंकि ये तो पूरा नंबर है। ठीक है, तो इस तरह से चारों तरफ आपके विजन रखा करो ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर्स में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। Okay guys, question number two, a grocer buys ten dozen of eggs at rupees 18 per dozen from the wholesale market. Out of this 10 eggs were found broken and had to be thrown away. At what price per egg should be should he sell should he sell them so as to make a profit of 10% 10% if he spent rupees 24 on transportation? लंबा चौड़ा लग रहा है, है नहीं समझने देखो इसमें PROFIT AND LOSS ठीक है, इसको कॉमन सेंस से भी कर सकते हो आप। कह रहा है एक ग्रोसर है, इसको आसान भाषा में मान लो दुकान वाला है कोई, उसने दस डजन एग खरीदे अट्ठारह रुपए पर डजन के हिसाब से। तो दस डजन यानी कि टोटल एग कितने हो गए, एक डजन में, एक डजन में कितने होते हैं, बारह पीसेस होते हैं। तो दस डजन यानी बारह इंटू दस यानी एक सौ बीस एग। तो यानी कि इसने एक सौ बीस एग खरीदे कितने रुपए में, पर डजन अट्ठारह रुपए है और दस डजन है यानी कि एटीन इंटू टेन यानी कि एक सौ अस्सी रुपए में। यहाँ तक बात ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। मैंने इसको डजन को नंबर में लिख लिया कि एक सौ बीस एग एक सौ अस्सी रुपए में खरीदे, ठीक है, होलसेल मार्केट से, होलसेल मार्केट से। यहाँ तक क्वेश्चन समझ आ गया, बस मैंने डजन को नंबर में लिख दिया एक सौ बीस। उसके बाद नेक्स्ट पड़ता है out of this ten eggs were found broken, दस अंडे टूटे हुए पाए गए, उनको फेंकना पड़ा, थ्रोन अवे। तो दस एग टूटे हुए पाए गए, तो बचे कितने, टेन ब्रोकन। तो कैसे कॉमन सेंस से करेंगे, अभी तक कोई कॉन्सेप्ट नहीं लगा, अभी जो जो क्वेश्चन लिखा है वो लिख दिया, टेन ब्रोकन एग्स।
ठीक है, 120 में से 10 ब्रोकन एग है। At what price egg should should he sell so that make a profit of 10%? 10% का प्रॉफिट वो बनाए if he spend rupees 24 on transportation. ठीक है, तो उसने खरीदे कितने हैं के एक सौ अस्सी रुपए के और चौबीस रुपए ट्रांसपोर्टेशन पे, तो एक सौ अस्सी प्लस चौबीस यानी कि टोटल कितने हो गए दो सौ चार रुपए का उसका टोटल उसका कॉस्ट प्राइस हो गया एक तरह से ट्रांसपोर्टेशन मिला के। तो मैं अगर लिखूं कॉस्ट प्राइस 204, ठीक है, और 10 एग टूट भी गए, ठीक है, तो उसके बाद बचे कितने अब एग बचे 110, और वो कह रहा है कि कितने रुपए पर के हिसाब से बेचे कि उसका जो प्रॉफिट है वो 10% हो। तो 204 पे 10% प्रॉफिट कितना होता है, 204 पे अगर मैं 10% प्रॉफिट निकालूं तो यानी 204 का 10% होता है, या 10% कैसे निकालते हैं जल्दी से, जो नंबर है उसके लेफ्ट में एक पॉइंट लगाओ तो 10% होता है, यानी 20.4 होता है। तो 204 का 10% होता है 20.4, तो यानी कि इसका प्रॉफिट होना चाहिए, प्रॉफिट यानी कि जो कॉस्ट प्राइस है उससे ज्यादा, तो यानी कॉस्ट प्राइस में 20.4 जोड़ दें हम, यानी 204 प्लस 20.4 अगर हम जोड़ें तो कितना बनेगा, 20.4 अगर हम जोड़ें तो बनेगा आपका 224.40। तो मतलब ये 110 अंडे इतने रुपए के बिकने चाहिए, तब जाके उसका 10% प्रॉफिट बनेगा। तो ये पूछ रहा है किस प्राइस पे पर एग बिकेगा, तो बस दो सौ चौ-, एक सौ दस अंडे उसको 224.40 पैसे के हिसाब से बेचने, तो पर अंडे का कॉस्ट नहीं निकाल सकते यहाँ से यूनिटरी मेथड लगा के, यानी कि 224.40 को डिवाइड कर दो 110 से, तो एक अंडे का पर अंडे का प्राइस आ जाएगा। तो डिवाइड कर दो इसको, बस 224.40 को 110 से डिवाइड कर दो, वही आंसर है। तो ये डिवाइड का काम आप कर लेना, जब आप इसको डिवाइड करोगे तो आपका आंसर आएगा 2.04, जो कि है ऑप्शन नंबर सी। तो देख रहे हो है ये क्वेश्चन PROFIT AND LOSS का, लेकिन हमने कॉमन सेंस से सिर्फ सॉल्व किया है इसको, ठीक है। तो इसी तरह से कॉमन सेंस लगाते जाओ, अगर ये समझ ना आया तो पीछे जाके दोबारा सुनना, आराम से समझ आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं। ओके, अगर क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। A businessman marks his good, मतलब उसका सामान, a businessman marks his good at such price that after allowing the discount to 15% he makes a profit of 20%. Profit किस पे होता है? कॉस्ट प्राइस पे। तो ऐसे होता है ना, देखो कॉस्ट प्राइस और उसको फिर कुछ मार्क्ड प्राइस करेगा और फिर फाइनली सेलिंग प्राइस होती है, और डिस्काउंट हमेशा मार्क प्राइस पे होता है। तो ये कह रहा है जो प्रॉफिट है वो 20% का है और कॉस्ट प्राइस दे रखा है 170। तो अगर मैं यहाँ लिखूं कॉस्ट प्राइस 170 है और इसके 20% का प्रॉफिट हो रहा है, तो 170 का 20% कैसे निकालेंगे? 170 इंटू ट्वेंटी बाई हंड्रेड, इसको सॉल्व करोगे तो वन बाई फाइव, इसको सॉल्व करोगे तो फाइव थ्री फिफ्टीन, फाइव फोर ट्वेंटी, यानी थर्टी फोर रुपये का प्रॉफिट हो रहा है कॉस्ट प्राइस पे। तो यानी कि सेलिंग प्राइस कितना होगा, वन सेवेंटी प्लस थर्टी फोर करेंगे तो कितना होगा, 204। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? क्वेश्चन पढ़ते जाओ।
कॉस्ट प्राइस क्वेश्चन में दे रखा है 170 और क्या रखा है प्रॉफिट हुआ 20%, तो मैंने 170 का 20% निकाला, 34 आया, उसमें ऐड किया 170 में, तो सेलिंग प्राइस हमें मिल गया 204। तो हमें अब, अब तक क्या क्या पता चल गया क्वेश्चन में, कॉस्ट प्राइस क्वेश्चन में ही दे रखा है और सेलिंग प्राइस अभी हमने कैलकुलेट कर लिया इससे कि प्रॉफिट 20% था इस चीज से, ठीक है। अब पढ़ते हैं हमसे मांग क्या है क्वेश्चन में हमसे कि अगर मार्क प्राइस की वैल्यू क्या होगी, ये जो ऑप्शन है मार्क प्राइस है, मार्क प्राइस की वैल्यू क्या होगी कि अगर मार्क प्राइस पे हम डिस्काउंट, हमेशा याद रखना डिस्काउंट जो होता है हमेशा मार्क प्राइस पे देते हैं। कह रहा है अगर मार्क प्राइस की वैल्यू क्या होगी अगर उस पर हम 15% डिस्काउंट दें, 15% डिस्काउंट दें तो मार्क प्राइस की वैल्यू क्या होगी। तो जो हम मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देंगे वही सेलिंग प्राइस होगी भाई, जो डिस्काउंट दिया होगा उसी पे तो सेल किया है, तो यानी कि जो मार्क प्राइस हम की वैल्यू जो निकालेंगे वो होगा 85% की वैल्यू, क्योंकि 100 माइनस 15% है ना, मार्क प्राइस होगा 100 माइनस 15%। ये मार्क प्राइस ही तो सेलिंग प्राइस के बराबर होगा। मार्क प्राइस डिस्काउंट देने के बाद जो अमाउंट आएगा वही तो सेलिंग प्राइस है, उसी पर तो बिका है सामान डिस्काउंट देने के बाद, तो ये दोनों इक्वल हैं। और ये पूछा है मार्क प्राइस की वैल्यू बता दो, तो बस सिंपल सी बात है, यानी कि अगर मैं मार्क प्राइस को x मानूं तो 85% ऑफ x, 100 माइनस 15 85 होता है ना, 15% का डिस्काउंट यानी 85% बचा, 15 तो डिस्काउंट कर दिया तो बचा कितना 85, तो 85% ऑफ x बराबर होगा इसके 204 के। इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल लो और वही है मार्क प्राइस। तो बस सॉल्व कर दो इसको, 85 बाई परसेंट का साइन हटाने के लिए नीचे 100 डाला, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई मैथ्स में, into x is equal to 204। इस इक्वेशन को सॉल्व करो, x की वैल्यू निकालो और वही मार्क प्राइस है। जब इसको आप सॉल्व करके x की वैल्यू निकालोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, आपका आंसर आएगा 240। ठीक है, नहीं तो इसको आप ऑप्शन से भी चेक कर सकते थे, लेकिन ये है आपका प्रॉपर तरीका। आपने इसमें क्या क्या याद करने हैं कि हमेशा ध्यान रखो जो डिस्काउंट होता है वो मार्क प्राइस पे होता है, और जो मार्क प्राइस जो होती है उसका डिस्काउंट के बाद जो अमाउंट होता है वो हमेशा सेलिंग प्राइस के बराबर होता है, जो कि हमने यहाँ किया। ठीक है, ये सारे कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट देखते हैं
क्वेश्चन नंबर फोर्थ।
हाँ, question number 4, the list price of a watch is rupees 160। List price मतलब जो प्राइस आपका दे रखा है वो जो मार्क प्राइस है उसको लिस्ट प्राइस बोलते हैं। तो mark price of a watch is 160। ये देखो कंफ्यूजन ना हो, लिस्ट प्राइस यानी कि मार्क प्राइस, जो आपकी जो भी सामान है उस पर जो प्राइस लिखा होता है उसको बोलते हैं लिस्ट प्राइस या मार्क प्राइस। और मैं आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बता चुका हूँ कि डिस्काउंट हमेशा किस पे दिया जाता है, मार्क प्राइस पे या लिस्ट प्राइस पे, एक ही बात है। तो ये कह रहा है कि मार्क प्राइस 160 है, तो 160 रुपये मार्क प्राइस है एक घड़ी पे, ठीक है।
तो मार्क प्राइस मैंने लिख दिया 160, ये रहा। उसके बाद क्या रखा है कि दो डिस्काउंट दिए सक्सेसिव, मतलब एक के बाद एक दो डिस्काउंट दिए इस पे, ठीक है। वो जो एक के बाद एक दो डिस्काउंट दिए उसके बाद ये फाइनली इतने रुपए में बिकी, मतलब इसका सेलिंग प्राइस कितना हुआ 122.40 पैसे। मतलब मार्क प्राइस इतना था, उसके बाद फिर एक डिस्काउंट, डिस्काउंट वन दिया, फिर उसके ऊपर दूसरा डिस्काउंट दिया, डिस्काउंट टू, और फाइनली ये अमाउंट आया और उस पर बेची। मतलब दो डिस्काउंट देने के बाद जो अमाउंट है वो दे रखा ही है। तो ये पूछ रहा है कि जो पहला डिस्काउंट दिया वो दिया दस परसेंट, तो एक सौ सोलह का दस परसेंट कितना होता है सिक्सटीन, यानी कि एक सौ साठ में से सिक्सटीन अगर मैं हटाऊं तो कितना बचेगा वन फोर्टी फोर। तो जब यहाँ तक पहुंचा, डिस्काउंट वन तक पहुंचा, तो उसका अमाउंट हो गया वन फोर्टी फोर। फिर उसके बाद दूसरा डिस्काउंट भी दिया होगा तभी तो जाके one twenty two point four zero तक पहुंचा। तो बस यही पूछा रहा है कि वो जो दूसरा डिस्काउंट है, जैसे पहला डिस्काउंट दस परसेंट का है तो ये दूसरा डिस्काउंट इनमें से कितने परसेंट का होगा। तो आपको ये देखना है बस कि वन फोर्टी फोर में कितने परसेंट का डिस्काउंट दो जिसको मैं एक्स मानूं कि अमाउंट आपका ये बन जाए एक सौ बाईस पॉइंट चालीस पैसे। ये है क्वेश्चन। तो बेसिकली आपको परसेंटेज का वो निकालना है। तो 144 पे हम कितने परसेंट डिस्काउंट दें कि एक सौ बाईस पॉइंट चालीस रुपये चालीस पैसे अमाउंट हो जाए। तो डायरेक्ट आप इसको ऑप्शन से भी देख सकते हो, नहीं तो इसको सॉल्व कर लो। तो देख लो भाई, एक सौ चालीस इंटू परसेंट का साइन हटाएंगे तो नीचे हंड्रेड लगेगा, इज इक्वल टू एक सौ बाईस पॉइंट चालीस। अब इसको सॉल्व कर दो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी और वही आपका परसेंट डिस्काउंट है। तो मैं ये ज़ीरो से ये पॉइंट हटेगा और एक्स की वैल्यू आ जाएगी one two two four zero upon में वन फोर फोर। उसको सॉल्व कर दो। तो जब one two two four zero को one one four one double four से आप डिवाइड करोगे तो एक्स की वैल्यू आएगी एटी फाइव। अब ध्यान रखना ये एटी फाइव तो ऑप्शन में नहीं है तो कंफ्यूज मत हो जाना। ये एटी फाइव क्या है, मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बताया था ना, देखो मैं आपको बताता हूँ। प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था ना कि डिस्काउंट क्या होता है, हंड्रेड माइनस ये एक्स की वैल्यू, तो एक्स की वैल्यू क्या है एटी फाइव, तो डिस्काउंट कितना हो गया फिफ्टीन परसेंट। तो इसका आंसर क्या है ऑप्शन नंबर डी। ये एटी फाइव थे ना, एटी फाइव परसेंट डिस्काउंट तो ना देंगे, ये एटी फाइव तो इस एक्स की वैल्यू आई, ये जो डिस्काउंट की वैल्यू ऐसे लिखते हैं ना हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट, तो वो जो ये एक्स परसेंट है वो ये है हंड्रेड माइनस एक्स परसेंट, ठीक। चलो फिर नेक्स्ट देखते हैं, फिफ्टीन परसेंट इसका आंसर आ गया। इसका वैसे डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है सक्सेसिव डिस्काउंट का, वो आप देख लेना बुक्स वगैरह में वो सब चीज़ें तो है, ठीक है, नहीं तो मैं शॉर्ट शॉर्ट्स बना दूंगा किसी दिन और देख लेना। इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है कि दो एक के बाद एक दो डिस्काउंट दिए। चलो मैं आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बता ही देता हूँ उसका इक्विवेलेंट। उसमें क्या होता है, जब एक के बाद एक दो डिस्काउंट होते हैं ना, तो उसका आपको फॉर्मूला होता है जिससे कि आप इक्विवेलेंट डिस्काउंट निकाल सकते हैं। इक्विवेलेंट डिस्काउंट मतलब जैसे मैंने दो डिस्काउंट दिए उसका इक्विवेलेंट डिस्काउंट आ जाता है कि x plus y minus x y by hundred. ये ध्यान रखना, देखो अगर दो डिस्काउंट दिए हुए हो तो उसका इक्विवेलेंट डिस्काउंट ये होता है, मैं ऑरेंज कलर से जो लिख रहा हूँ वो होता है कि पहला डिस्काउंट मान लो एक्स है, दूसरा डिस्काउंट मान लो वाई है, तो minus x y by hundred. ये जब आप करोगे तो आपका ये इक्विवेलेंट डिस्काउंट हो जाएगा।
ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन समझ आ गया ना, ये 85 से कंफ्यूज मत हो जाना। 85 मतलब 100 माइनस एक्स, या फिर जो भी एक्स है उसको 100 में से माइनस कर दो, वही आपका परसेंटेज है। तो 100 माइनस 85 यानी 15, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है, इसमें ऐसे आपको कॉमन सेंस यूज कर रहा है। बेसिकली ये जो एंट्रेंस एग्जाम है, CUET हो गया, SSC हो गया, इसमें आपको कॉमन सेंस ज़्यादा चेक करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं। If the discount sales reduce from three one by two percent to three one by three percent, what difference does it make to purchase for बारह हज़ार एक सौ दो रुपये। तो बेसिकली ये कह रहा है कि अगर जो डिस्काउंट जो दिया गया है सेल पे, वो अगर थ्री वन बाई टू से रिड्यूस होके थ्री वन बाई थ्री हो गया, तो अगर डिस्काउंट थ्री वन बाई टू से लेके थ्री वन बाई थ्री हो गया, रिड्यूस हो गया, तो उसके बाद जब इसको परचेस करेंगे तो इस अमाउंट पे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो कुछ नहीं, बस इसका पहले माइनस कर दो, सिंपल रिड्यूस हो गया ना। तो थ्री वन बाई टू को कैसे लिखते हैं, थ्री टू या six plus one, seven by two percent था पहले, रिड्यूस होके इतना हो गया, तो seven by two percent minus ये कितना है, थ्री थ्री या nine, nine plus one, ten by three percent, तो इतना हो गया। तो ये परसेंट से परसेंट तो माइनस है, कट गया। चलो ये इजी भाषा के लिए मैं समझा रहा हूँ आपको, परसेंटेज में ही आएगा, वैसे कटता नहीं है। चलो इसको मैं आपको इजी भाषा में नहीं समझाऊंगा, कंफ्यूज हो जाओगे आप। परसेंटेज आपका, ठीक है। तो इसका निकालो क्या होगा, इसका एलसीएम लो, मतलब इसको भी परसेंट भूल जाओ, सिर्फ नंबर देखो सेवन बाई टू और टेन बाई थ्री। तो इसका एलसीएम लिया सिक्स, ये बना ट्वेंटी वन, ये बना ट्वेंटी, यानी one by six percent basically अब आपको डिस्काउंट देना है इस अमाउंट पे, और वो कितना होगा वो देख लो। तो वन बाई सिक्स परसेंट निकाल लो इसका, तो वही निकाल रहा हूँ मैं, वन टू वन जीरो टू का one by six percent, percent हटाएंगे तो हंड्रेड लगाएंगे, सॉल्व कर दो बस। अब इसको, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वही है। तो इसको मैं जब सॉल्व करूंगा तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, एक ज़ीरो आएगा, ठीक है, सिक्स टू जा ट्वेल्व, और उसके बाद सिक्स, एक ज़ीरो आएगा, उसके बाद सिक्स वन जा सिक्स, नीचे ये हंड्रेड आएगा, वन बाई सिक्स परसेंट है तो नीचे आएगा हंड्रेड, ये होगा, ठीक है। ये इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपका आएगा टू ज़ीरो वन सेवन और ये नीचे हंड्रेड है तो यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी पॉइंट वन सेवन। बेसिकली आपको पहले इसको डिफरेंस निकाला तो वन बाई सिक्स परसेंट आ गया, अब इसका वन बाई सिक्स परसेंट निकालना है, तो हमने कैसे निकाला, वन टू वन जीरो टू, उसका सिक्स परसेंट निकाल रहे हैं तो इंटू वन बाई सिक्स और नीचे ये हंड्रेड आएगा क्योंकि परसेंट साइन हटाते हैं तो नीचे हंड्रेड आ जाता है। इसको जब आप सॉल्व किया तो आपका आंसर आ गया ट्वेंटी पॉइंट वन सेवन, जो कि ऑप्शन नंबर ए। ये नीचे हंड्रेड क्यों आया, जैसे मैं अगर मैं बोल लूँ फाइव परसेंट तो कैसे लिखते हैं हम, फाइव बाई हंड्रेड ये लिखते हैं ना। अगर मैं लिखूँ ट्वेंटी परसेंट तो लिखते हैं ट्वेंटी बाई हंड्रेड। तो ऐसी था वन बाई सिक्स परसेंट, तो इसको कैसे लिखा वन बाई सिक्स हंड्रेड, ये नीचे ये तो लिखा है और इसकी वैल्यू निकाल दी तो ट्वेंटी पॉइंट वन सेवन आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं।
ओके गाइस, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। The cost price of a refrigerator is twenty eight thousand. The shopkeeper offers a discount of twenty percent on it and loses ten percent. The mark price of the refrigerator is. तो कंडीशन मैंने आपको कैसे बताई थी, ऐसे लिखते हैं। सबसे पहले होता है कॉस्ट प्राइस, फिर होता है मार्क प्राइस और लास्ट में होता है सेलिंग प्राइस। ऐसे ही चलता है। और डिस्काउंट हमेशा, डिस्काउंट हमेशा किस पे होता है, मार्क प्राइस पे होता है। अब हमारी कंडीशन ये कह रही है कि कॉस्ट प्राइस ऑफ रेफ्रिजरेटर है इतना, तो कॉस्ट प्राइस तो हमें पता ही है ट्वेंटी एट थाउजेंड, ये ना क्वेश्चन में दे रखा है कॉस्ट प्राइस ये ट्वेंटी एट थाउजेंड। उसके बाद शॉपकीपर ने डिस्काउंट दिया ट्वेंटी परसेंट का, तो एम आर ये मार्क प्राइस पे डिस्काउंट दे देते हैं हमेशा ट्वेंटी परसेंट। फिर उसके बाद इसका डिस्काउंट दिया और जो वो डिस्काउंट देने के बाद जो अमाउंट में जो उसने सेल किया उससे उसको दस परसेंट का लॉस हो गया। तो यानी कि कॉस्ट प्राइस पे दस, कॉस्ट प्राइस पे दस परसेंट का लॉस होना मतलब जितनी कॉस्ट प्राइस है उससे कम में बेचा है तभी तो लॉस हुआ है भाई। जितनी कॉस्ट प्राइस होता है उससे कम में बेचते हैं तभी तो लॉस माना जाता है ना। तो ये कॉस्ट प्राइस है अट्ठाईस हज़ार और दस परसेंट का लॉस हो गया, यानी कि इसका दस परसेंट कम कर लो। तो मैंने क्या बताया था, दस परसेंट क्या होता है, लेफ्ट में एक पॉइंट लगाते हैं ऐसे, तो यानी दस परसेंट हो गया टू थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक है। तो ट्वेंटी एट थाउजेंड में से टू थाउजेंड एट हंड्रेड अगर मैं माइनस करूं तो क्या बचेगा आपका, बचेगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड, ये बचेगा। तो इसका मतलब सेलिंग प्राइस इतनी रही है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड। दस परसेंट का लॉस यही है ना, दस परसेंट इसमें से कम करके बेचा है उसने, और मार्क प्राइस का ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट देने के बाद ये अमाउंट आया। ये वही प्रीवियस क्वेश्चन जैसा है, मार्क प्राइस का ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट, यानी कि ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट दिया होगा, यानी कि एट्टी परसेंट ऑफ एक्स, जो कि एक्स मार्क प्राइस है वही तो पूछा है, तो यानी बेसिकली एक्स की बा-, बात पूछी है, तो एट्टी परसेंट ऑफ एक्स की वैल्यू इसके बराबर है, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट देने के बाद यानी ट्वेंटी परसेंट कटने के बाद जो अमाउंट बचा है वो ये है। तो यानी कि एट्टी परसेंट ऑफ एक्स जो कि मार्क प्राइस है वो बराबर है इसके। तो हमें हंड्रेड परसेंट ऑफ एक्स निकालना है। एट्टी परसेंट ऑफ एक्स इसके बराबर है तो हंड्रेड परसेंट एक्स क्या होगा, वही मार्क प्राइस की वैल्यू होगी। तो पहले इसकी वैल्यू सॉल्व कर लेते हैं। तो एट्टी परसेंट यानी एट्टी अपॉन हंड्रेड, ऑफ मतलब होता है मैथ्स में मल्टीप्लाई इनटू यानी एक्स, एक्स क्या है मार्क प्राइस ही, ये बराबर किसके, इसके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड। इस इक्वेशन को सॉल्व करके आप एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ये ट्वेंटी फोर टाइम जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स जाएगा, और फोर अपॉन फाइव, तो एक्स की वैल्यू आएगी, मैं यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ कंफ्यूज मत होना, एक्स की वैल्यू आएगी twenty five thousand two hundred into five upon four. तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आएगा, इसको काट के देख लो, ये फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, जीरो जीरो, तो sixty three hundred into five sixty three. अब तो सिर्फ कैलकुलेट कर रहा हूँ, तो ये हो गया सिक्स फाइव ज़ा, ये सिक्स थाउजेंड इंटू फाइव कितना होता है थर्टी थाउजेंड और फिफ्टीन हंड्रेड, तो थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसका मैंने बस कैलकुलेट किया है थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, जो कि ऑप्शन नंबर बी, ये ना थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो समझ रहे हो आप मैंने कैसे सॉल्व किया ये क्वेश्चन, ठीक है गाइस। तो इस तरह ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। आपको अगर कॉस्ट प्राइस, मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का अगर कॉन्सेप्ट समझ होंगे ना तो आप क्वेश्चन कर लोगे, और थोड़ा सा परसेंटेज वगैरह निकालना आया है, क्योंकि कॉस्ट PROFIT AND LOSS में बेसिकली परसेंटेज का काम हो रहा है। तो इसके बाद आई थिंक इस वीडियो के बाद मैं एक परसेंटेज की वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें आपको यू नो परसेंटेज के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, ताकि और ईजी हो जाएगा चैप्टर। तो पहले फिर परसेंटेज वाली देख लेना और दोबारा देख लेना ये PROFIT AND LOSS, रिवाइज भी हो जाएगा और कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अभी। ये समझ आ गया ना, दोबारा सुन लेना अगर समझ ना आ रहा हो तो, ठीक है। इस क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। An article listed at twenty six thousand five eighty in sold at a discount of ten percent. Due to festival season, the shopkeeper allows a further discount of five percent. Find selling price of the article. Selling price of the article. तो मैंने क्या बताया था, लिस्टेड प्राइस क्या होता है, यानी कि मार्क प्राइस, और डिस्काउंट हमेशा मार्क प्राइस पे दिया जाता है। ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, बहुत बार बोल चुका हूँ। तो ये मार्क लिस्टेड प्राइस या मार्क प्राइस एक ही बात होती है, वो दे रखी है आपको इतनी, तो मार्क प्राइस यहाँ लिख दें, उसकी वैल्यू कितनी है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड फाइव फिफ्टी। अब जो डिस्काउंट है वो मार्क प्राइस पे होता है, तो वो जो मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देने के बाद जो अमाउंट होता है वही सेलिंग प्राइस बनता है। तो यानी कि सेलिंग प्राइस का ही इन्होंने क्वेश्चन में पूछा कि सेलिंग प्राइस क्या होगा। तो हम देख लेते हैं मार्क प्राइस पे कितना डिस्काउंट है। अब इस क्वेश्चन में दिक्कत यह है कि डिस्काउंट दो हैं, सक्सेसिव डिस्काउंट है, एक है दस परसेंट, उसके बाद फेस्टिवल सीजन की वजह से एक और डिस्काउंट दिया पाँच परसेंट। तो जब दो सक्सेसिव डिस्काउंट होते हैं तो उसको, उसको सिंगल डिस्काउंट बनाने के लिए एक फॉर्मूला होता है जिसको हम कहते हैं इक्विवेलेंट डिस्काउंट का फॉर्मूला। वो मैं आपको प्रीवियस क्वेश्चन में भी बता चुका हूँ, यहाँ दोबारा सुन लो। तो इक्विवेलेंट डिस्काउंट का जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है कि अगर पहला डिस्काउंट मैं एक्स मानूं और दूसरा डिस्काउंट मैं वाई मानूं तो ये फॉर्मूला होता है इक्विवेलेंट डिस्काउंट का। अगर ये पहला डिस्काउंट है, ये दूसरा डिस्काउंट है, तो, तो इस केस में क्या होगा टेन और फाइव, तो पहला वाला एक्स टेन होगा और वाई फाइव होगा। तो ये जब हम सॉल्व करके लिखेंगे तो इक्विवेलेंट डिस्काउंट आ जाएगा। फिर वो जो इक्विवेलेंट डिस्काउंट आएगा उसको यहाँ से डिस्काउंट डाल के और वैल्यू जो आएगी वही आपका सेलिंग प्राइस होगा। कॉन्सेप्ट समझ आ गया, आप अप्लाई करते हैं भाई। तो पहले हम इक्विवेलेंट डिस्काउंट निकाल लेते हैं टेन और फाइव का। तो इस फॉर्मूले में अगर मैं डालूं, यहाँ डाल देता हूँ ten plus five minus X Y, यानी कि टेन इंटू फाइव कितना होता है फिफ्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, तो ये हो गया वन बाई टू। और टेन प्लस फिफ्टीन कितना होता है, टेन प्लस फाइव कितना होता है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन माइनस हाफ यानी कि फोर्टी पॉइंट फाइव परसेंट। तो ये इक्विवेलेंट डिस्काउंट हमें मिल गया फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूँ, इक्विवेलेंट डिस्काउंट हमारा हो गया फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट।
तो हमने देखा इक्विवेलेंट डिस्काउंट हमारा आ गया 14.5%। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है सेलिंग प्राइस। तो सेलिंग प्राइस क्या होता है, जो एमआरपी पे डिस्काउंट दे देते हैं उसके बाद जो अमाउंट बनता है वही सेलिंग प्राइस होता है। भाई इसको दुकान में हम सामान खरीदते हैं उस हिसाब से सोचो तब समझ आएगा, रटो मत। तो एमआरपी, ओ, एमआरपी यानी कि मार्क प्राइस पे या लिस्टिंग प्राइस पे जो हम अमाउंट डिस्काउंट के बाद जो बनता है उसी को सेलिंग प्राइस बोलते हैं। तो डिस्काउंट हमने निकाला इक्विवेलेंट डिस्काउंट 14.5% का। तो इसमें से देखो दो तरीके हैं, या तो इसमें से 14.5% निकाल लो, वो डिस्काउंट है तो इसमें से माइनस कर दो और फिर जो अमाउंट बनेगा वही सेलिंग प्राइस है, या फिर आप 14.5% डिस्काउंट है तो यानी कि इस जो बचा हुआ सेलिंग प्राइस कितना होगा वो होगा 85.5%, ये होगा ना, 100 में से 14.5 माइनस करेंगे तो 85.5, तो इसका 85.5% निकाल लो वही सेलिंग प्राइस होगा। तो बस निकाल लो 26580 का 85.5% निकाल लो, तो 85.5% है तो नीचे 100 डाल दो। इस चीज़ को सॉल्व कर दो आप, ये सॉल्व वाला खेल मैं आप पे छोड़ रहा हूँ। जैसे ही आप इसको सॉल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा और आपका आंसर होगा ये, ठीक है, यही है इसका आंसर। ओके, समझ गए ना ये क्वेश्चन। चलो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे CUET में। Okay guys, question number 8, the cost price of 50 cup is equal to the sale price of 40 cup, the percentage of profit in the transaction is. देखो क्वेश्चन समझे कि जो 50 कप का जो कॉस्ट प्राइस है वो बराबर है 40 कप के सेल प्राइस के। मतलब 50 सीपी, अगर कप को हम ऐसे मान लें तो 50 CP is equal to 40 SP, 50 CP cup is equal to 40 CP। अब ये पूछा रहा है कि परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट क्या होगा, प्रॉफिट का परसेंटेज बताना है क्या होगा, 25% होगा, 30% होगा, 15 होगा, 20 होगा, क्या होगा। तो देखो प्रॉफिट परसेंटेज हम कैसे निकालते थे, हम प्रॉफिट परसेंटेज निकालते थे कॉस्ट प्राइस पे, मतलब कोई कॉस्ट प्राइस होती थी और एक सेलिंग प्राइस होती थी। तो प्रॉफिट कब होता था, जब कॉस्ट प्राइस जो है उससे ज़्यादा में बिके, सेलिंग प्राइस मतलब सेल हुआ तो हम कहते थे प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात। तो ये हमारी इक्वेशन बनी 50 C P is equal to 40 S P। तो यहाँ से अगर मैं C P अपॉन एस पी का रेशियो निकालूं तो क्या होगा, C P अपॉन एस पी होगा 40 और ये 50 इधर डिवाइड हो जाएगा अपॉन 50, तो ये बन गई। इसको 0 से 0 काट दो तो क्या बनेगा, C P अपॉन एस पी क्या बन गया is equal to four by five, ये बन गया ना, C P upon S P is equal to four by five. अब देखो यहाँ ध्यान से देखो, मतलब सी पी है 4 और एस पी है 5, तो हम कैसे लिखते थे, ऐसे लिखते थे ना, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस कितना है 4, सेलिंग प्राइस कितना आया 5। तो 4 रुपए की चीज फॉर एग्जांपल 5 रुपए में बेची बिकी, तो परसेंटेज प्रॉफिट कितना होगा, यानी कितने रुपए का, 1 रुपए का फायदा हुआ किस पे, हमेशा प्रॉफिट किस पे निकालते हैं, कॉस्ट प्राइस पे। तो 1 रुपए का फायदा हुआ किस पे, कॉस्ट प्राइस पे।
परसेंटेज निकालना है इसलिए हंड्रेड से डिवाइड मल्टीप्लाई, बस सॉल्व कर दो इसको, तो फोर ट्वेंटी फाइव टेन जाएगा, तो इसका आंसर है ट्वेंटी फाइव परसेंट। ठीक है इस, तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हैंडल करना है। हमने सीपी और एसपी का रेशियो निकाला, तो सीपी आया चार, एसपी आया पाँच, यानी चार रुपये की सीपी पे जो कॉस्ट प्राइस थी वो पाँच रुपये की सेलिंग प्राइस हुई, यानी कि एक रुपये का प्रॉफिट हुआ। और प्रॉफिट किस पे निकालते हैं, प्रॉफिट परसेंटेज कॉस्ट प्राइस पे, तो कॉस्ट प्राइस कितनी थी चार इंटू हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज निकालना है तो ट्वेंटी फाइव आ गया। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं, दोबारा सुन लेना अगर कंफ्यूजन हो तो। नेक्स्ट देखते हैं। ओके गाइस, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। A shopkeeper purchase ten pieces of certain items for rupees eight and sell them at eight piece for rupees ten. The profit percentage of shopkeeper is. Question ये इजी है पर कंफ्यूज कर रखा भाषा में, तो समझो मत, ये भाषा में कंफ्यूज मत हो, भाषा भाषा का ही तो खेल है पूरा। तो कह रहा है एक शॉपकीपर है, ध्यान से सुनो, उसने दस चीज खरीदी, कोई भी दस पीस है किसी भी चीज के, वो परचेस किए और आठ रुपए के हिसाब से, मतलब ये दस चीज उसने आठ रुपए की खरीदी, तो दस चीज या आइटम लिख लेता हूँ मैं, आइटम दस आइटम और ये कॉस्ट, दस आइटम उसने आठ रुपए में खरीदे, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ से हम पहले तो एक आइटम की कॉस्ट निकाल लेते हैं। जब दस आइटम आठ रुपए के हैं तो एक आइटम कितना होगा, आठ बटे दस, यानी कि जीरो पॉइंट एट। तो हमें यहाँ से एक आइटम की कॉस्ट निकल गई, one item cost zero point eight rupees. देखते जाओ एक सेकेंड, देखो मैं बिल्कुल कॉमन सेंस से करूंगा। वन आइटम की कॉस्ट हो गई जीरो पॉइंट एट रुपी, ठीक है। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं, ये तो उसने खरीदी, ये कॉस्ट प्राइस है, कॉस्ट प्राइस, और सेल कितने में की, आठ पीस खरीदे और दस रुपये में बेच दिए, मतलब आइटम कितने खरीदे। अब यहाँ इसको हटा दूं, अब सेलिंग प्राइस की बात हो रही है तो इसको हटा देता हूँ। कॉस्ट प्राइस तो हमें मिल गया कि एक आइटम का कॉस्ट प्राइस है जीरो पॉइंट एट रुपीज़। अब सेल कितने में किया वो देखते हैं, ठीक है। तो हमने निकाल लिया cost price of one item is zero point eight rupees. अब हम बात कर रहे हैं सेल की। सेल उसने किया आठ पीस सेल किए दस रुपए के, तो आठ पीस ये लिख लेता हूँ ये आइटम, और सेल कितना है दस रुपए के, तो एक आइटम कितना का होगा दस बाई आठ, यानी कि टू फाइव टेन, फाइव बाई फोर, यानी कि इसको और काटे तो फोर वन जा फोर, वन पॉइंट टू फाइव, वन पॉइंट टू फाइव। तो देख लो अब हमें मिल गया कि हमें कॉस्ट प्राइस एक आइटम की है जीरो पॉइंट एट रुपीज़ और सेलिंग प्राइस एक आइटम की है वन पॉइंट टू फाइव रुपीज़। तो ये प्रॉफिट परसेंटेज तो पूछ रहा है, तो जीरो पॉइंट आठ रुपये की एक चीज वन पॉइंट टू फाइव रुपये में बेच रहा है। अब देखो सिंपल हो गया क्वेश्चन, कॉस्ट प्राइस मिल गई जीरो पॉइंट एट और सेलिंग प्राइस अभी हमने कैलकुलेट की वन पॉइंट टू फाइव। मैं यहाँ लिख देता हूँ, बिल्कुल आराम से समझा रहा हूँ मैं आपको। Selling price of one item is one point two five rupees, ठीक है, ये हमने निकाल लिया इससे। बस अब प्रॉफिट परसेंटेज निकालना कोई बड़ी बात है हमारे लिए, निकाल देते हैं। प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकालते हैं, प्रॉफिट परसेंटेज निकालते हैं भाई, कितने में बेचा, ऑब्वियसली प्रॉफिट ही होगा क्योंकि जो कॉस्ट प्राइस है उससे ज़्यादा में बेच दिया। कितना ज़्यादा बेचा तो selling price minus cost price कर दो। Selling price minus cost price क्या होता है, प्रॉफिट होता है। तो सेलिंग प्राइस कितना है 1.25, कॉस्ट प्राइस कितना है 0.8, तो प्रॉफिट कितना हुआ इसको कैलकुलेट करेंगे तो प्रॉफिट हुआ 0.45 रुपीज़ का एक आइटम पे। तो प्रॉफिट परसेंटेज होगा 0.45। परसेंटेज कैसे निकालते हैं, 0.45 यानी कि प्रॉफिट अपॉन किस पे निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस पे, और कॉस्ट प्राइस कितनी है जल्दी बोलो, 0.8। प्रॉफिट हमेशा मैं हज़ार बार बता चुका हूँ, प्रॉफिट हमेशा कॉस्ट प्राइस पे निकलता है। तो ऊपर आया कि कितने का प्रॉफिट था, 0.5 रुपये का कॉस्ट प्राइस और इंटू हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज निकालना है। बस इसको सॉल्व करो, आपका आंसर आ जाएगा। ये परसेंटेज ही तो पूछे हैं, ये सब परसेंटेज है। सॉल्व करो इसको, तो ये दो जीरो से ये गया, ये पॉइंट एट के ऊपर फोर फिफ्टी हो गया, तो फोर फिफ्टी बाई एट, यहाँ लिख रहा हूँ मैं, कंफ्यूज मत होना, फोर फिफ्टी बाई एट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो करो भैया, कितने में जाएगा ये, एट टू फाइव जा फोर्टी, और फिर से वापस एट सिक्स जा फोर्टी एट, इसके बाद एट टू जा सिक्सटीन और एट फाइव जा फोर्टी। आप अपनी स्पीड पे कर सकते हो। तो ये आ गया फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव, जो कि है कहाँ गया ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है। तो इस तरह से आप, मैंने अगर देखो ना तो ज़्यादा कॉमन सेंस नहीं लगाया, एकदम रूडिमेंट्री, एकदम छोटी क्लास की परसेंटेज, परसेंटेज निकाला सबको आता है, वही निकाला है। बस मैंने देख लिया कि एक आइटम की कॉस्ट प्राइस क्या है और एक आइटम की सेलिंग प्राइस क्या है। यहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा आइटम की बोल रखी थी, मैंने उसको एक में कन्वर्ट करके निकाल लिया और फिर परसेंटेज निकाल दिया बस प्रॉफिट का, ठीक है। इसमें चीज़ याद क्या करनी है कि प्रॉफिट हमेशा कॉस्ट प्राइस पे निकालते हैं, तो ये रहा कॉस्ट प्राइस नीचे लिख दिया हमने, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए guys question number 10, the marked price is 10% higher than the cost price. A discount of 10% is given on the marked price. In this kind of sale, the seller क्या होगा ऑप्शन में से मार्क करना है। तो भाई यहाँ पर बात चल रही है कॉस्ट प्राइस की, मार्क प्राइस की और सेलिंग का बताना है। तो सबसे पहले होती है कॉस्ट प्राइस, फिर होती है उसके ऊपर मार्क प्राइस और फिर लास्ट में होती है एसपी। और डिस्काउंट जो होता है वो हमेशा किस पे होता है, मार्क प्राइस पे होता है। तो हमें क्या, हमें कहा गया है कि the mark price is 10% higher than the cost price. Cost price जो है उससे 10% ज़्यादा करके उसने मार्क या एमआरपी लिख रखी है शॉपकीपर ने। तो मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, अगर मान लो कॉस्ट प्राइस 100 है तो 100 से 10% ज़्यादा कितना होगा, इसका 10% होता है 10, वो ज़्यादा करेंगे यानी कि 100 प्लस 10 यानी कि 110, तो 10% हायर मार्क प्राइस कर दी। उसके बाद डिस्काउंट दिया, डिस्काउंट किस पे देते हैं, मार्क प्राइस पे, तो डिस्काउंट दिया टेन परसेंट, तो मार्क प्राइस पे टेन परसेंट डिस्काउंट, इसका एक सौ दस का टेन परसेंट क्या होता है, लेफ्ट पे एक जीरो लगाओ तो ग्यारह रुपये होता है, तो एक सौ दस में से ग्यारह माइनस किए तो नाइन्टी नाइन, तो यानी सेलिंग प्राइस होगी नाइन्टी नाइन। जब भी ऐसा कुछ क्वेश्चन हो जहाँ वैल्यू कुछ नहीं दे रखी हो तो हंड्रेड मान लो, जब मैंने कॉस्ट प्राइस हंड्रेड मान लिया, उसके बाद फिर टेन परसेंट हायर किया तो मार्क प्राइस हो गया, फिर मार्क प्राइस पे टेन परसेंट डिस्काउंट दिया तो सेलिंग प्राइस नाइन्टी नाइन आ गया। तो ये हमारी कंडीशन चल रही है। तो भैया ये पूछ रहा है कि इस, इस काइंड की सेल में सेलर को क्या हुआ, क्या हुआ? तो भाई सेलर को अगर आप ठीक से देखो तो लॉस हो गया, क्योंकि सेलर ने सौ रुपये की चीज़ खरीदी और नाइन्टी नाइन में बेच रहा है, यानी कि एक परसेंट लॉस हो गया उसको, एक परसेंट, सौ रुपये पे एक रुपये का लॉस हो गया, तो यानी कि एक परसेंट लॉस हो गया, यानी कि ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। ठीक है, तो इस तरह से जब वैल्यू कुछ नहीं दे रखी तो कॉस्ट प्राइस को मैंने हंड्रेड ले लिया और जो जो क्वेश्चन कहता गया वो करता गया। भाई उसने टेन परसेंट मार्क पे बढ़ाया, मैंने टेन परसेंट बढ़ा दिया। उसके बाद फिर उसने कहा कि मार्क परसेंट पे, मार्क प्राइस पे दस परसेंट डिस्काउंट दिया, तो इसका दस परसेंट डिस्काउंट दिया तो सेलिंग प्राइस नाइन्टी नाइन हो गई। अब कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस चेक करते हैं हम PROFIT AND LOSS में। अगर कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा में बेचता है, सिंपल है ये तो, एक नॉर्मल हमारी दुकान अगर है तो उसमें ऐसे ही होता है, कॉस्ट प्राइस जो उसने खरीदी दुकानदार ने उससे ज़्यादा में बेचेगा तो प्रॉफिट होगा, उससे कम में बेचेगा तो लॉस होगा। तो यहाँ तो देख लो सौ की चीज़ कम में बेच रहा है यानी कि लॉस हो गया। कितना लॉस हो गया, एक परसेंट का लॉस हो गया सौ रुपये पे। ये अगर एक रुपये कम हो रहा है तो यानी कि एक परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। चलेगा question number eleven. If an article is sold at a gain of six percent instead of a loss of six percent, then the seller gets six rupee more. The cost price of the article is. Language थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, कोई बात नहीं, आराम से पढ़ते हैं। हमारे पास क्या क्या होता है, सबसे पहले कॉस्ट प्राइस होता है और उसके बाद यहाँ पर मार्क प्राइस की तो बात नहीं होती, तो सीधे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस पे खेल रहा है ये क्वेश्चन सिर्फ, इसमें मार्क प्राइस की बात नहीं हो रही, वरना बीच में आता है मार्क प्राइस, क्योंकि कॉस्ट प्राइस को जो बढ़ा के लिखते हैं वो मार्क प्राइस होती है और मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देते हैं, उसके बाद जो अमाउंट बनता है वो सेलिंग प्राइस बनता है। ये तो ये कॉन्सेप्ट। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे। क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन कह रहा है एक आर्टिकल, आर्टिकल मतलब कोई भी एक सामान, एक सामान को बेचा गया छः परसेंट के गेन पे, छः परसेंट के गेन पे, तो वापस से वही अब कुछ नंबर नहीं दे रखे, तो हम मान लेते हैं कि अगर मान लो कोई चीज़ सौ रुपये की है तो उस पर अगर गेन होगा छः परसेंट यानी कि छः रुपये, सौ रुपये पे छः रुपये, यानी उसको बेच रहा कितने में होगा, एक सौ छः रुपये में। ठीक है, यहाँ तक पढ़ लिया हमने। और अगर वो लॉस कह रहा है, लॉस दे रहा होता अगर छः परसेंट का, ये हो गया प्रॉफिट, ये हो गया प्रॉफिट।
फिर दूसरी कंडीशन याद रखिए, लॉस हो रहा होता तो कैसे होता, ये कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस। कॉस्ट प्राइस मैंने मान लिया हंड्रेड और छः परसेंट का लॉस होता है, यानी कि इसका छः परसेंट निकालेंगे तो छः रुपये लॉस होगा, यानी कि सौ से कम में बेचेगा, यानी सौ माइनस छः नाइन्टी फोर में बेच रहा होता। तो ये वाली कंडीशन हो गई लॉस की, क्योंकि सेलिंग प्राइस कम है, कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है। अब ये कह रहा है कि इस कंडीशन में सेलर गेट छः रुपये ज़्यादा, सेलर गेट छः रुपये ज़्यादा, लेकिन हमारी जो हमने जो हंड्रेड लिया है उस हिसाब से कितने रुपये ज़्यादा हो रहा है, हमने जो हंड्रेड मान के चले हैं कॉस्ट प्राइस, उस हिसाब से कितना ज़्यादा हो रहा है ये। भाई अगर लॉस होता तो नाइन्टी फोर होता, और अगर गेन हुआ है तो एक सौ छः, तो कितने रुपए ज़्यादा है नाइन्टी फोर और एक सौ छः से कितने रुपए ज़्यादा है, बारह रुपये ज़्यादा है। लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से छः रुपये ज़्यादा है, तो इसका मतलब हमने ये जो हंड्रेड लिया है, ये जो छः है, इसका बारह जो है ये डबल है छः का, तो इसका मतलब हमने जो कॉस्ट प्राइस लिया वो डबल ले ली जो ओरिजिनल होनी चाहिए। बेसिकली इसने कॉस्ट प्राइस ही पूछा है, तो हमने डबल ले ली, यानी कॉस्ट प्राइस हंड्रेड की जगह फिफ्टी होनी चाहिए, और ये आपका आंसर है, कॉस्ट प्राइस फिफ्टी है। आप कॉस्ट प्राइस फिफ्टी लेके आप ये कंडीशन मैच कर लो, एग्जैक्टली छः रुपये ज़्यादा दिख जाएंगे। हमारे केस में बारह दिखे क्योंकि हमने हंड्रेड रुपीज़ लिया। हंड्रेड क्यों लेते हैं? कि ताकि कैलकुलेशन ईजी हो जाए। छः परसेंट हंड्रेड का निकालना आसान है, क्योंकि हंड्रेड का छः परसेंट छः रुपये होता है, हंड्रेड का दस परसेंट दस रुपये होता है, इसलिए हम कॉस्ट प्राइस को हंड्रेड ले लेते हैं। और फिर हमने देखा कि भी बारह रुपये ज़्यादा आ रहा है लॉस और गेन के केस में छः परसेंट के, लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से छः रुपये ज़्यादा आ रहा है, यानी कि डबल हो गया, तो यानी कि कॉस्ट प्राइस हमने डबल ले ली, तो यानी ओरिजिनल अगर कॉस्ट प्राइस करेंगे तो हम हाफ कर देंगे, तो हंड्रेड का हाफ किया तो फिफ्टी। नेक्स्ट देखते हैं। ओके गाइस, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे पहुंच गए। If the cost price is ninety five percent of the selling price, what is the profit percentage? ये भी बड़ा अटपटा सा क्वेश्चन है, घुमा रखा है लैंग्वेज में। क्या क्या चीज़ें होती है, एक होता है कॉस्ट प्राइस, एक होता है सेलिंग प्राइस। यहाँ पर मार्क प्राइस की बात नहीं हो रही, तो सिर्फ इन दोनों में खेलेंगे, cost price and selling price में। कह रहा है if the cost price is ninety five percent of the selling price, if the cost price is ninety five percent of the selling price. तो गाइस क्वेश्चन को सोचना सीखो, लैंग्वेज ठीक से पढ़ो। कह रहा है कॉस्ट प्राइस जो है वो नाइन्टी फाइव परसेंट है सेलिंग प्राइस का, और प्रॉफिट भी हो रहा है। और प्रॉफिट कब होता है? जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा हो, मतलब जितने में कॉस्ट प्राइस यानी जितने में खरीदा है उससे ज़्यादा में सेल करेगा, सेलिंग प्राइस होगी, तभी तो प्रॉफिट माना जाएगा। तो यहाँ पर कंडीशन कह रहा है कि कॉस्ट प्राइस नाइन्टी फाइव परसेंट है सेलिंग प्राइस की, तो अगर मैं सेलिंग प्राइस हंड्रेड मान लूँ, यहाँ पर उल्टा चल रहा है, हम नॉर्मली कॉस्ट प्राइस को हंड्रेड मानते हैं ना, यहाँ पर उल्टा चल रहा है कि सेलिंग प्राइस को अगर मैं हंड्रेड मान लूँ तो कॉस्ट प्राइस इसका नाइन्टी फाइव परसेंट, तो हंड्रेड का नाइन्टी फाइव परसेंट क्या होता है नाइन्टी फाइव। अब देख लो कॉस्ट प्राइस कम है, सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, तभी तो प्रॉफिट होगी।
ठीक है, तो अब ये देख लो बस ये प्रॉफिट कितना है वो बताना है बस हमें। 95 की चीज़ सौ रुपये में बेच दी, कितना प्रॉफिट है, पाँच का प्रॉफिट है। किस पे निकालते हैं प्रॉफिट परसेंटेज, कॉस्ट प्राइस पे, तो अपॉन 95 इंटू हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज निकालना है। सॉल्व कर दो इसको भाई, 595 बाई हंड्रेड को जल्दी से, 595 इंटू हंड्रेड को सॉल्व करोगे तो ये आप खुद कैलकुलेट करना, ये आएगा 5.26 परसेंटेज। इसमें कंफ्यूजिंग बात ये थी, क्वेश्चन नहीं समझ पा रहे थे, हमें ये देख लेना चाहिए था कि प्रॉफिट हो रहा है यानी कि कॉस्ट प्राइस कम होगी। तो कई बार बच्चे कॉस्ट प्राइस को 100 मान लेंगे और फिर सेलिंग प्राइस का 95 परसेंट नाइन्टी फाइव लिखेंगे, पर उनको ये नहीं समझ आ रहा अरे कॉस्ट प्राइस 100 हो गई, सेलिंग प्राइस 95 हो गई, ये तो लॉस हो गया, जबकि यहाँ क्वेश्चन में बात हो रही है प्रॉफिट की। तो यहाँ पर हमें सेलिंग प्राइस को 100 लिया और कॉस्ट प्राइस उस 100 का 95 परसेंट है, यहाँ पर आ गया 95 परसेंट, तभी तो प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि कॉस्ट कम है, सेलिंग ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। चलिएगा क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। A dealer sold three by fourth of his article at a gain of 24% and the remaining at the cost price. Percentage of gain in whole transaction. Question समझे? एक डीलर है, उसने तीन हिस्से चार में से three by fourth of an article, article मतलब किसी सामान के, तो गेन पे भेज दिए। तो मान लो ऐसे चार हिस्से हैं। देखो मैं आपको ये क्वेश्चन बहुत सारे तरीके से हो सकता है, पर मैं आपको कॉमन सेंस से करना सिखा रहा हूँ। ये मान लो चार हिस्से हैं कोई भी चीज़ के, कोई भी चीज़, सामान, आर्टिकल, उसके जो तीन हिस्से हैं, ये तीन हिस्से तो उसने प्रॉफिट पे बेच दिए 24% के। अगर मैं मान लूँ इन सब की कीमत 100 है, सौ सौ सौ, तो इन तीनों का कितना कॉस्ट प्राइस हो गया, तीनों का मिला के 300, और इसका 24% कितना होगा, 300 का 24% कैसा होता है, आप अपनी स्पीड पे कर लो, मैं अपनी स्पीड पे बताता हूँ। इसका 24% होगा 72, तो यानी कि सेलिंग प्राइस होगी इसकी 372, तभी तो गेन होगा, कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा सेलिंग प्राइस आ गई। तो ये शुरू की तीन चीज़ें तो उसने 372 में बेच दी। और फिर क्या कह रहा है, और जो रिमेनिंग, रिमेनिंग कौन सी बच गई, 3/4 रिमेनिंग ये वाली बच गई, इसको तो सिर्फ कॉस्ट प्राइस पे बेच दिया, तो इसको 100 पे ही बेच दिया डायरेक्ट, तो यानी 372 प्लस 100, तो चारों कितने में बिके, 472 में, और थे कितने के चारों, सौ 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 चार सौ, तो यानी कि कॉस्ट प्राइस हो गई 400, सेलिंग प्राइस हो गई ये वाली 472। ऐसे करके कैलकुलेट कर सकते हो। अब तो आप परसेंटेज निकाल ही सकते हो, तो परसेंटेज निकाल लो बस। अब प्रॉफिट ही हो रहा है, गेन ही हो रहा है। 400 की चीज़ चार सौ बहत्तर में बिक रही है, यानी कि 72 रुपये का गेन, और परसेंटेज किस पर निकालते हैं, कॉस्ट प्राइस पे, तो नीचे लिखेंगे 400 इंटू हंड्रेड, सॉल्व करो, दो जीरो से दो जीरो गए और ये 18 टाइम्स जाएगा, आंसर है 18%।
ठीक है, इस तरह से सॉल्व करते हैं इन क्वेश्चंस को। दोबारा सुन लेना अगर समझना है। भाई कह रहे हैं तीन, थ्री आउट ऑफ फोर आर्टिकल, तो मान लो ये चार आर्टिकल की मैंने कीमत सौ सौ सौ, बाय द वे सौ कंफ्यूज मत होना, सौ इसलिए मानते हैं क्योंकि हंड्रेड परसेंट होता है, तो सौ मान के हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चार आइटम जो है उसकी कीमत सौ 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 मान ली, तो शुरू के तीन आइटम थ्री बाय फोर्थ, थ्री बाय फोर्थ मतलब तीन चार में से, टोटल चार है उसमें से तीन, तो चौबीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेच दिए, तो तीन सौ का चौबीस परसेंट निकाल दिया, तो यानी कि तीन से थ्री सेवेंटी टू में बेच दिए। और जो रिमेनिंग बाकी का जो चौथा हिस्सा था उसको सीधे सीधे कॉस्ट प्राइस पे बेच दिया, यानी कि सीधे हंड्रेड पे बेच दिया। तो टोटल कितने हो गए, three seventy two plus hundred यानी फोर सेवेंटी टू। ठीक है, ऐसे सॉल्व किया क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं, चलिए गाइस क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। If a commission of ten percent given on a mark price of an article, the gain is twenty five percent, find the gain percentage if the commission is increase by twenty percent. तो अब देखो इसमें क्या गलती करते हैं बच्चे, कमीशन को समझ नहीं पाते, कमीशन को। ओके गाइस लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इस वीडियो का। और भी हम क्वेश्चन करेंगे, लेकिन इतने क्वेश्चन मतलब इसी टाइप के आसपास क्वेश्चन आएंगे आपके PROFIT AND LOSS में। ये क्वेश्चन देखो बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये गलत कर देते हैं बच्चे। If a man reducing reduces the selling price from चार सौ टू थ्री एट्टी, मान लो किसी कोई आदमी है जिसका सेलिंग प्राइस मतलब जो बेचता था कोई चीज़ चार सौ में, अब उसको बेचता है तीन सौ अस्सी में। तो ये जो हुआ, ये कह रहा है कि लॉस हुआ, तो जो पहले लॉस उसको एक्स परसेंट हो रहा था वो एक्स प्लस फोर परसेंट हो रहा है, यानी कि बात क्या हुई, प्लस फोर परसेंट का लॉस हो गया, क्योंकि एक्स तो पहले भी था, प्लस फोर परसेंट का लॉस हो गया। तो यहाँ इस केस में देखें तो ये कितने परसेंट कम किया है उसने सेलिंग प्राइस, भाई चार सौ की चीज़ तीन सौ अस्सी में बेच रहा है, यानी कि बीस रुपये कम कर दिए। बीस रुपये चार सौ का कितना होता है, चार सौ का बीस रुपये कितना होता है, फाइव परसेंट। ठीक है, सॉरी चार सौ रुपये पे उसने रिड्यूस करके तीन सौ अस्सी कर दिया सेलिंग प्राइस। ठीक है, समझो दोबारा सुनो, दोबारा सुनो। एक मैन है, उसने सेलिंग प्राइस जो फैन का है वो पहले चार सौ का था, अब तीन सौ अस्सी का था, मतलब पहले एस पी वन, पहले वो इतने में बेचता था, एस पी टू अब उसको इतने में बेचने लग गया। ठीक है, यहाँ तक इजी है। अब नेक्स्ट वो कह रहा है कि ये जब हुआ तो यानी उसने बीस रुपये कम कर दिए, बीस रुपये कम कर दिए। अब ये जो बीस रुपये कम किए ना, ये बेसिकली लॉस बढ़ गया उसका, क्योंकि कम किए हैं तो लॉस बढ़ेगा। तो लॉस कह रहा है पहले एक्स परसेंट था, अब एक्स प्लस फोर परसेंट हो गया, यानी कितने परसेंट बढ़ गया लॉस, फोर परसेंट बढ़ गया, क्योंकि एक्स तो है ही एक्स प्लस फोर। तो इस फोर परसेंट की वैल्यू ट्वेंटी रुपीज़ हुई।
ये जो फोर परसेंट लॉस बढ़ गया ये इस बीस रुपये की वजह से ही बढ़ा ना, तो ये फोर परसेंट की वैल्यू ट्वेंटी रुपीज़ हो गई। अब ये पूछ रहा है कॉस्ट प्राइस क्या होगी, तो कॉस्ट प्राइस यानी कि हंड्रेड परसेंट जिसमें कोई लॉस वॉस कुछ नहीं है वो हंड्रेड परसेंट होगा। तो जो फोर परसेंट की वैल्यू ट्वेंटी है तो हंड्रेड परसेंट की कितनी होगी, इसको ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो तभी तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो जब इसको लेफ्ट हैंड साइड ट्वेंटी फाइव से किया है तो इसको भी ट्वेंटी फाइव से कर दो, तो ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी फाइव यानी कि पाँच सौ रुपीज़, तो यानी कॉस्ट प्राइस की वैल्यू है पाँच सौ रुपीज़, जो कि है ऑप्शन नंबर सी। इस तरह से यूनिटरी मेथड से आप बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। और ये जितने भी मेथड मैंने आपको PROFIT AND LOSS के इस वीडियो में समझाए हैं, ये सिर्फ आपके CUET में ही नहीं, अगर आप ये मेथड सीख जाओ तो life में बड़े सारे आपके एंट्रेंस एग्जाम होंगे, ग्रेजुएशन के बाद भी, GOVERNMENT JOB के लिए, उन सब में काम आएंगे। ठीक है, तो अब ये वीडियो लंबी हो रही है, इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, देखते जाओ सारे रीजनिंग वीजनिंग के भी मैंने शॉर्ट्स वगैरह सब डाल रखे हैं CUET के। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, बाय।